हेलो गईस वेल्कम तो स्टडीजिस्ट दे यूनिक प्लाट्फ्रम अफ एड़केशन धान देख सकते हैं यहांपे हम लोग का चैनल है यहांपे आप सब्सक्राइब कर सकते हैं हम लोग का community join कर सकते हैं आप देख सकते हैं कि हम लोग का community है यहाँ पर आपको मैं number मिल जाएगा यह है हम लोग का 9933 379 4423 यह जो number है यहाँ पर आप आखे आप WhatsApp पर join कर सकते community हम लोग का Facebook page में आप like कर सकते हैं और हम लोग का Telegram में भी आप लोग कर सकते हैं यहाँ पर एक फाइदा जो होगा हम लोग का community में कि यहाँ पर regularly आपको जो live classes है आपका जो extra जो आप लोग का जो notes है जो previous year question paper है doubt clearing session है यह साब आपको मिलते रहेगा notification मिलते रहेगा तो do subscribe and follow our channel and join our community as well as follow us on Telegram and don't forget to like on Facebook तो चलिए शूर करते हैं आज हम लोग देखेंगे हम लोग का पहले का दो जो वीडियो आया है HCF और LCM का उसमें हम लोग discuss कि है HCF में totally first वीडियो में हम लोग देखे कि prime federation क्या है prime federation में पहले देखे कि factors क्या है फिर देखे prime federation क्या है फिर HCF कैसे निकालते है flying federation से फिर second वीडियो में हम लोग देखे कि long division method क्या है और long division method यूज करके हम लोग कैसे HCF निकाल सकते हैं तो वहाँ पे छोड़ा सा पार्ट रहे गया था जो इस वीडियो में हम लोग cover up कर देंगे कोई tension के वाली बात नहीं है तो next है कि हम लोग अभी LCM सुरू करने वाले है LCM में हम लोग देखेंगे कुछ कुछ इसका definition पहले तो जा रहेंगे LCM है क्या फिर देखेंगे इसका कुछ properties जो है देखेंगे कि LCM का properties क्या है important कुछ concept देखेंगे फिर examples देखेंगे ताकि आप LCM का भी problem जैसे HCM में आप सिखे हो वैसे LCM भी आप वो real time business पे आप apply कर पाओ तो चलिए शुरू करते हैं LCM बला part इस video में आज का class का objective है कि LCM क्या है जानेंगे LCM का आप देख सकते हैं LCM का फूल फ्राम है यह है least common multiple तो least common multiple क्या है कि कोई भी number का multiple मतलब जो आपका जो number उसको exactly काटती है factors तो least common जो least common common में सबसे कम जो लेते है just opposite of the HCF जैसे कि हम लोग आप देखते थे कि जो least index लेते हैं यहाँ पर maximum index लेंगे तो यह जो least common multiple जो multiple कोई भी number का मान लीजे multiple है जैसे कि मान लीजे 6 2 है ठीक है 2 into 3 ठीक है तो यह हो गया इसका मतब least common multiples of 6 ठीक है तो आपका जो least common multiples कोई भी 2 number का यहाँ भी एक number पर आप calculate नहीं कर पाऊगे यहाँ भी आपको 2 और more numbers को आपको ज़रुवत पढ़ने वाली है तो ऐसे भी एक number का LCM आप नहीं निकाल पाऊगे तो minimum 2 और more numbers are required for LCM and HCM both तो अब जब आप calculate करोगे यह इसमें जो least common multiple है least जो multiple है तो उसको उसको बोला जाता है least common multiple LCM and यहाँ पर हम लोग आज देखेंगे कैसे problems solve किया जाता है real time basis पर जो आप लोग को exam point of view से बहुत ही महत्पूर्ण है बहुत ही important है आपको apply करना वो कैसे कैसे different different types of problem में आप apply कर सकते हो यह सब आप यहाँ पर अभी सीखेंगे तो इससे जाने से पहले को प्राइम का उवह हम लोग देखेंगे कि को प्राइम क्या है concept of को प्राइम numbers को प्राइम कुछ नहीं है देखिए दो नमबर जब जो प्राइम नमबर है जैसे कि मान लीजिए two numbers are को प्राइम to each other they have no common factors except one जैसे direct definition में बोल देते हैं तो अगर जो दो number है जैसे कि 15 और 32 यह प्राइम का कुछ ऐसा यह है कि प्राइम यह मतलब 32 जैसे देख सकते है प्राइम नहीं है तो 15 और 32 इस दोनों में क्या है अब तभी हम लोग प्राइम बोलेंगे देखिए इस दोनों में सिर्फ एक ही है only one is the common multiple of both ठीक है common factor of both multiple तो common factor of both तो 15 और 32 में एक के सिलावा कुछ नहीं है मतलब एक के किलावा कुछ और factor नहीं है 16 और 5 में भी देखिए इसमें भी common कोई factors नहीं है खली एक के इलावा only one 1 into 5, 1 into 6 तो 1 दोनों में common है 8 और 27 में देख लीजिए यहाँ पर भी आपका only one है जो only one ही आप लोग का दोनों में common है ठीक है तो इस pairs को यह जो number का जो pair बनता है pair मतलब 2 इस दो number का जो couple बनते है एक साथ, एक number एक number दोनों number को इस साथ में बोलते है pairs ठीक है दोनों number का जो pairs है यह दोनों number तो जो pairs है तो इसको बोलते है co prime co prime ठीक है इसको बोला जाता है co prime number तो hcf of two numbers n1 and n2 माल लिजे दो number है n1 and n2 bh then number left by dividing n1 and n2 by h are co prime to each other तो यह एक property है hcf का जैसे दो number माल लिजे 15 ठीक है 15 और 32 इन दोनों का देखिएगा 15 का multiples है 3 into 5 और इसका होगिया 2 into 2 into 2 मतलब यहां दोनों में बोलना है कि दोनों में 2 into 4 4 into 8 into 2 into 2 ठीक है तो दोनों में hcf देखिए hcf दोनों में 1 तो दोनों number को अगर 1 से divide करेंगे तो आएगा यह number खुद 15 और 32 तो यह दोनों अपस में हो जाएगा आपका co prime तो यह है हापका co prime का बदलब concept और अभी यहां पे जो property है देखेंगे if the hcf of 2 number भी a मान लिजीए दोनों number का जो hcf a है ठीक है then number can be written as दो दो number है उसको least दिख सकते ax और ay के टब में जहां पे x और y co prime to each other होगा जैसे मान लिजीए दो number है ठीक है मान लिजीए दो number है क्या क्या है मान लिजीए कि एक है आपका जो 1 के मान लिजीए एक number है 9 ठीक है और एक number है आपका मन लिजिए 21 ठीक है 9 का जो में अबनेबल है आपका हो गया 3 x 3 और 21 का होगा 23 x 7 तो दोनों में देखिएगा 3 है HCF ठीक है तो दोनों में आपका HCF 3 हो गया तो इसमें हो जाएगा इसको हम लोग लिख सकते है तो यह हो गया यहाँ पर A यह इस लाइन की साबसे यहाँ दोनों नमबर का जो यह हो गया आपका 3 A तो इसको ऐसे लिख सकते है 3 x 3 और इसको लिख सकते है 3 x 7 एक्वाल टो 21 ठीक है तो यह ही जो है यहाँ पर x और y का टम में यहाँ पर x हो गया 3 y हो गया 7 तो यह बोला गया है जब भी जो hcf रहेगा जैसे कि 3 यहाँ पर जो hcf है यह यह हो गया यह जो A हो गया यह पार्ट जब भी इससे दो आपका जो नमबर कोई भी x और y मान लिजीए तो होगा तो यह दोनों को अगर मान के चलेंगे तो यह दोनों नमबर इससे मल्टिपलाई करेंगे यह तो को प्राइम है यह साथ में यह दोनों भी को प्राइम होगा तो यह है यहाँ पर बोला गया है ठीक है और x and y will be को प्राइम तो इच अदर if the hcf रहेगा 2 नमबर is A मतलब 3 के can be written as ax मतलब 3 into 3 और 3 into 7 वार 3 and 7 are को प्राइम और लिच अदर यह यहाँ पर बोला गया समझ मैं है अब तो अ मि लगता है कि جो को प्राइम का concept है यह ध्यान में रखियेगा कि यह ऐसा नहीं है कि यहाँ पर 32 राइम नमबर नहीं है ठीक है तो इसे बोलते है को प्रेम यह बच गया था चलिए आज का यहाँ पर आपका HCM टोटली कर्दम होता है तो आज का क्लास में हम लोग देखेंगे कि LCM तो चलिए LCM सिखते हैं क्या है LCM LCM अभी बोले थे कि least common multiple least common multiple of two or more number is the lowest number that is divisible by all the number ठीक है जैसे मान लिजिए कि यहाँ पर LCM निकालेंगे किसका मान लिजिए LCM निकालेंगे 9 का और मान लिजिए LCM निकालेंगे 18 का तो 9 का अगर हम लोग factorization देंगे तो भी यहाँ भी दो method है तो यहाँ पर मान लिजिए maximum क्या होगा LCM यह 9 में LCM common तो हो गाई plus extra जो term होगा बड़ा वाला यह भी होगा तो यहाँ पर LCM हो जाएगा आपका 3 into 3 into 2 मतलब 18 ठीक है 9 और 18 का LCM हो जाएगा आपका 18 तो यह बोला गया है the least common multiple of two numbers is lowest number which is divisible by all the given number तो 18 is divisible by 9 9 is divisible by 18 और 18 is divisible by 18 तो यहाँ पर बोला गया है जो least common multiple है इसे बोलते है हम लोग LCM ठीक है तो calculate यह देखा जाएगा तो हम लोग क्या करते थे HCF में सबसे छोटा वाला लेता थे की selection जो minimum index लेता थे यहाँ पर maximum लेंगे यहाँ पर कुछ छोड़ेंगे नहीं हम लोग ठीक है तो यहाँ पर दो method फिर से है हम लोग यहाँ पर एक तो है आपका first है वही prime factorization वाला जहाँ पर हम लोग HCF में देखेते की prime factorization prime factorization और second है long division long division method तो यहाँ पर आज हम लोग देखेंगे only prime factorization method ठीक है तो आज देखते क्या है prime factorization method so prime factorization method, prime factorization method LCM में ऐसे calculate करते है हम लोग देखें HCF में prime factorization method तो आज हम लोग देखेंगे कैसे prime factorization method use करके हम लोग LCM calculate करते हैं तो पहले तो यहाँ पर देख लेते क्या दिया after performing prime factorization of a number that is breaking the number into product of prime numbers जो देखें HCF में जैसे तोड़ के prime numbers के tab में तोड़ा जाता है तो यह हम लोग देखेंगे तो यह तोड़ने के बाद we find a highest index यह गौर करने वाली बात है देखें यह highest index हाँ यह गौर करने वाली बात है क्योंकि हम लोग HCF में करते थे least index यह है highest index दोनों में difference समझेए बात को यहां पर कावर कीजिए जो maximum रहेगा कुछ छोड़ेंगे नहीं हो आपर minimum selection नहीं है minimum selection HCF वाला था यह maximum selection है maximum selection अपका हो गया highest index ठीक है among the given numbers of all the prime that LCM is the product of all these prime numbers that are respective highest indices जैसे यहां पर मान लिजिए कि हम लोग निकालेंगे LCM of 12 और मान लिजिए कोई भी number 48 ठीक है 12 को हम लोग तोड़ेंगे घहां पर जैसे factorization करते है 2 into 6 is 12 2, 3 is a 6, 3, 1 is a ठीक है मतब 12 का हो गया 2 into 2 into 3 और ऐसे 48 का करेंगे आएका 2, 24, 2, 12, 2, 2, 6, 2, 3, 0 और 3, 1, 0 ठीक है तो इसका 48 का हो गया आपका 2 into 2 into 2 into 2 into 3 तो देखिए यहां पर 2 into 2 into 3 है मगर यहां पर देखिए 2 into 2 into 2 into 2 into 3 ठीक है तो हम लोग LCM यहां पर हो जाएगा maximum selection मतलब maximum highest index तो यहां पर LCM को हो जाएगा 2 into 2 into 2 into 2 into 3 कहने का मतलब है 48 यह आपका यहां पर maximum highest index होगा highest index होगा यहां पर तो LCM हमेशा हम लोग लेते हैं ultra of HCF HCF में minimum HCF रहता तो यहां पर जाएगते हैं दो बार 2 है यहां पर दो बार 2 है एक बार 3 एक बार तो यह हो जाता है 12 ठीक है मगर LCM में maximum मतलब highest index highest least index यह होगी आपका 2 into 2 into 2 into 2 into 3 ठीक है तो यह है आपका LCM using prime factorization तो दोनों number का LCM हम लोग निकाले using prime factorization ठीक है easy है मेरे को लगता है कि यह आप लोग अच्छी तरह की सा समझ के होंगे और आगे जो problem है जो हम लोग आप देखेंगे real time examples क्या क्या आया है पहले previous year questions वो सब देखेंगे यह सब आप easily समझ सकते हूं ठीक है और मेरे को लगता है इसके बाद से आज के बाद से LCM और HCF में prime factorization यूज करके अभी तक LCM यहाँ पर पड़े है इसमें आपको कोई doubt होना ही नहीं चाहिए यह आप देखते ही सवाल कर दोगे देखते ही आपके दिमाग में यह click करेगे कि sir ऐसे करना है ऐसा करना है ऐसा कर देंगे बस यह ऐसे आप कर दोगे एकदम एकदम easily आप यह solve कर सकते हूं यहाँ पर मैं आपको दावे के सकते हूं तो देखिए अभी आगे में क्या-क्या problem से दिखेंगे थोड़ा real time problems कैसे कैसे question आता है exam point of view में different exam point of view मतलब SSC में आता है banking में आता है तो rail में आता है तो देखते है कैसे कैसे problem होते है देखत देखेंगे 72 मतलब 2 x 36 fit 2 x 18 fit 2 x 9 और 3 x 3 ठीक है मतलब 2 x 2 x 2 x 3 x 3 ठीक है 28 को दो दो रहेंगे तो यह आपका हो जागा 2 x 144, 272, 236, 2 x 18, 2 x 9 और 3 x 9 ठीक है मतलब 288 का हो गया प्राइम फेटरेशन 2 x 2 x 2 x 2 x 3 x 3 ठीक है ठीक है तो 1080 का हम लोग देखेंगे यहां पे जो आपका न्या आप यह प्राइम फेटरेशन मेतर से होगा आपका तो यह 1080 में आपका यह हो जाएगा 2 x 2 x 2 x 2 x 3 x 3 x 3 x 5 ठीक है तो कहने का मतलब है आपका यहां पे लसीम हो जाएगा 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 x 2 करेंगे हम लोग multiply करने के बाद LCM आपको यहाँ पर मिल जाएगा तो यह multiple करने के बाद आप देखिए यहाँ पर देख सकते हैं आपका यहाँ अगर calculate करेंगे तो आपका यह answer आजाएगा 4320 करके देखिएगा तबकर यहाँ पर answer आएगा 4320 तो 4320 is the LCM of 72, 288, 1080 difference समझ मैं है है HCF और LCM LCM कैसे calculate किया जाता है और HCF कैसे calculate किया जाता है तो LCM कैसे calculate किया जाता है तो यहाँ पर आप समझ गए कि LCM कैसे calculate किया जाता है तो 4320 और जो कोई भी हम लोग का यह lecture पहली बार देख रहे है उनलोग जो HCF वाला वीडियो जो follow नहीं किये होंगे तो वो हम लोग का चैनल को visit करके वो एक बार HCF का वीडियो देख ले ताकि और भी clarity के साथ यह questions हर साल maximum यहाँ मिल जाता है और rail में भी आता है ऐसा question तो यहाँ पर पुछा गया है 36 x to the power 3 यह power का साइन है यह power का साइन है तो x to the power 3 y to the power 2 24 x to the power 4 y तो पहले हम लोग 36 का देखेंगे factorization prime factorization 2 18 ठीक है 2 9 3 3 साथ ठीक है फीड देखेंगे मतलब यहाँ पर आपका हो गया इसको अगर हम prime factorization करेंगे तो हो हां, into y into y, इसका बोलो, इसका ये है, next, अगर यहां पर 24 का देखेंगे, 2 12 zer, 2 6 zer, 2 3 zer, और 3 1 zer, मतलब इसका हो गया आपका, 2 into 2 into 2 into 3 into x into x into x into x into y, तो यहां पर कहना के मतलब है, कि maximum यह इसका हो गया, तो maximum क्या है, यहां पर 2 बाट और 2 है, यहां पर 3 बार लगने, तो यहां पर देखें एक कितने बार है संगो कर दो एक, दो 30 यहां पर 21 का दो दो तीन चार maximum selection 4 times x into x into x into x और y देखे कितना प्या है? 2 times यहाप एक बार तो maximum selection y into y maximum index तो यह होगिया आपका 72 ना यह 72 होगिया होगा देखे कितना आ रहा है 3 3 is the 9, 9 to the 18, 18 to the 36, 36 to the 72 तो जब भी हम लोग least common multiple निकलते हैं यहाँ पर हम लोग calculate करते हैं least common multiple तो हम लोग हम पर maximum index लेते हैं highest index लेते हैं तो ऐसे ऐसे आपको सवाल मिलते जाएगा आपका problems जो जितना बढ़ेगा आप जितना practice करोगे आपका नया नया type का question आता जाएगा और ऐसे आप लोग जो जितना जितना maximum आप question solve करोगे different varieties का question मिलेगा आपको LCM, LCF, LCF के उफ़एर हम लोग यहाँ पर यहाँ पूरा concept खतम हो जाएगा HCF और LCM का इसके बाद और एक session रहेगा आपका जहाँ पे आपका problems और बेस्ट और नुमेरिकल मतलब नुमेरिकल बेस्ट और लाइन्स मतलब इंग्लिश में जो आपको जो टांस में वह एक्सप्रेस किया जाता है जाकि word problem जिसको बोलते है एक बार में word problem मैं just missing that term sorry word problem जो word problem आपका रहेगा जहां कि आम आपको दिखा रहेगा कि एकदम नुमेरिकल टाइप मतलब जो नुमेरिकल टाइप रहेगा वह एकदम एक्सप्रेस किया हुआ रहेगा इंग्लिश में कि one guys was there, there are soldiers जैसे हम लोग last video में किया थे कि soldier वाला problem तो आपका वह हो गया word problem जो word में उसको पकड़के आपको देखना पड़ेगा महाँ आपको मेंचिन किया हुआ नहीं रहेगा एक्साम में कि HCF ननिकालना है कि LCF ननिकालना है यह आपको judge करना पड़ेगा क्या निकालना है उसके बाद वह सब type का problem होगा हम लोग Facebook में like कीजिए पसंद आया तो हम लोगा community को पहले join कीजिए वहाँ पे आपको बहुत फाइदा होने वाली है वहाँ पे आपको free videos और जितना भी live classes है वहाँ पे आपको मिल जाएगी और यह हम लोगा community number 9933 79423 यह यहाँ पे आपको हम लोगा community number आपको मिल जाएगा यहाँ पे आपको WhatsApp में add कर सकते हैं आपको Telegram चैनल में follow कर सकते हैं आपको different types of PDF notes previous year questions, doubt clearing sessions सब को हम जाएगा तो उमीद करते हैं कि यह session अच्छा रहा होगा आपको अच्छा लगा होगा और मिलते हैं next session में और भी HCF और LCM के साथ ठीक है तब तक के लिए goodbye and take care